पूरे देश में प्याज की कीमतों में बढ़ा देखने को मिल रही है तमाम कोशिशों के बाद भी आम जन पर प्याज की बढ़ी हुई कीमतों की मार पड़ रही है प्यास की महंगाई थमने का नाम نہیں ले रही है बियार के पूर मुख्य मंतरी और जंता दल के मुख्या लालो-पिसाद यादव ने प्यास की बड़ती कीमतों को लेकर नरे-द्र मोधी और नितिश सरकार पर निशाना साथ है लालू यादव ने प्यास की किमतों में आई उच्छाल पर केंद्रिक खाद्यापूर्टी मंतरी रामविलास पासवान को भी घेरा है लालू ने ट्वीच कर कहा कि बोधी पासवान और नितिश राज में पियजवा अनार हो गए लालू का इशारा था कि पियाज की कीमते अनार की किमतों के करीब पहुँच चुकी है देश पर में पियाज की कीमते आसमाच हो रही है और ऐसे में लोग पियाज की आसूरोने पर मचबूर है पियार में भी प्याज की कीमत तकरीबन 70 रुपए प्रती कीलो से 80 रुपए प्रती कीलो तक है ऐसे कुछ हालात में आम लोगों को थोड़ी रात देने के लिए बिहार राज सहकारी विपणन संग लिमिटेड पिछले कुछ दिनों से सस्ती कीमतों पर लोगों को प्याज मोहिया करवा रहा है इस बीच प्याज की बड़े हुई कीमतों को लेकर आमाद्मी पार्टी ने भी मोदी सरकार को घेरा है आमाद्मी पार्टी के निता संजे सिंग ने कहा कि प्याज की बढ़ती कीमतों पर देश की जनता प्याज के आसूरो रही है इस देश में 130 रुपए प्रती किलो प्याज खरीदनी पड़ रही है प्याज की कीमते के लिए बीजेपी शासित केंदर सरकार जिमेदार है केंदर की सरकार काला बाजारियों से क्या संबंध है इसका जवाब दे केजरिवाल सरकार ने सस्ते प्याज बेच कर आसूरो पोचने का काम किया लेकिन बीजेपी काला बाजारियों और जमाखोरों से गठ जोड कर रही है सरकार ने प्याज की महंगाई को थामने के लिए 1.2 लाख टन प्याज का आयाद करने का फैसला लिया मगर दिली के आजादपूर मंडी का कारोबारी और ओनियन मर्चेट असोसियेशन के अधिया अक्षराजेदर शर्मा के आकड़ों पर विश्वास करें तो देश में तकरीमां 50,000 से 60,000 टन ब्रोजाना प्याज की खपत होती है ऐसे में एक दशमलब दो लाख टन प्याज विदेशों से आने पर ये महद दो दिनों की खपत के बराबर होगी एलडी नियूज रोम के रिपर